हेलो एवरीवन बेटा हमने लास्ट लेक्चर में एक नया चैप्टर स्टार्ट किया था, जिस चैप्टर का नाम क्या था? कंज्यूमर इक्विलिब्रियम जिसमें अभी मैंने क्या कंसेप्ट कराए? अभी मैंने आपको ये दो तीन कंसेप्ट कराए हैं। सबसे पहले what do you mean by utility तो यूटिलिटी का मीनिंग क्या समझाया था? Want satisfying power of a commodity जब भी आप कोई गुड्स कंज्यूम करते हो और गुड्स को कंज्यूम करके जो आपके वांट्स को सेटिस्फेक्शन मिलता है, खाने पीने से जो आपको सेटिस्फेक्शन मिल रहा है, उसे हम क्या कह रहे हैं? यूटिलिटी कह रहे हैं। यूटिलिटी दो तरह की हो सकती है टी और एम यू मार्जिनल पूरी इको में किसके बारे में बताता है? चेंज टोटल यूटिलिटी क्या बताता है? जो आपको टोटल सेटिस्फेक्शन मिलेगा। किससे टोटल सेटिस्फेक्शन मिलेगा? From the consumption of given amount of goods और मार्जिनल यूटिलिटी क्या बताता है? चेंज इन टी यू कब? जब आप किसी गुड्स की एक यूनिट एक्स्ट्रा कंज्यूम करोगे। तो मैंने टी यू का मीनिंग समझाया था एम यू का मीनिंग समझाया था। फिर कार्डिनल और ऑर्डिनल के बीच में डिफरेंस क्या बताया था? जब आप यूटिलिटी को नंबर में मेजर कर सकते हो, किसमें? नंबर में, उसे तो क्या कहते हैं? कार्डिनल। और जब आप यूटिलिटी को किसमें मेजर करते हो? रैंक और प्रेफरेंस में, उसे क्या कहते हैं? ऑर्डिनल। कार्डिनल में जब हम पढ़ते हैं तो इस अप्रोच को क्या कहते हैं? यूटिलिटी अप्रोच। और जब हम ऑर्डिनल में पढ़ते हैं तो इसे हम क्या कहते हैं? आईसी अप्रोच। आखिरी कंसेप्ट जो किया था, जिससे आज रिलेटेड कंसेप्ट होना है, लॉ ऑफ़ डीएमयू, हेडिंग से क्लियर है। लॉ ऑफ़ डिमिनिशिंग एमयू क्या है ये कंसेप्ट? ये कंसेप्ट कहता है अगर आप किसी गुड्स को कॉन्टिन्यूसली कंज्यूम करोगे तो हर एक नेक्स्ट यूनिट से जो आपको सेटिस्फेक्शन मिलेगी वो सेटिस्फेक्शन क्या होती रहेगी? कम होती रहेगी। जिसमें लिखा it is says that as consumer consumes more and more units of a commodity, each successive unit will give him lesser and lesser satisfaction. इसी को समझाने के लिए हमने ये शेड्यूल समझा था और इसी शेड्यूल से ही हमें आगे की बातें समझ में आएँगी। तो हमने law of DMU last lecture में समझ लिया था और उस लॉ ऑफ़ डीएमयू से ये शेड्यूल उसी के बेस पे बना हुआ है। अगर आपको पहली यूनिट चॉकलेट से कितने का सेटिस्फेक्शन मिल रहा है? टेन, तो सेकंड से कितने का मिला? एट, थर्ड से six, two, zero, minus two. Satisfaction क्या होता रह रहा है? कम। अब ये कल बात शायद मैंने लिखवा भी दी थी, मिनी शेड्यूल और ये एजम्पशन, ठीक है। अब इन बातों का यूज करके आज पहले रिलेशनशिप वाला कंसेप्ट समझा दूँ और ये कर्व बनाना सीख लें, पहले समझ लो फिर बनाना। इन कंसेप्ट का यूज करके मैं आपसे एक लॉ ऑफ़ डीएमयू आया तो पेपर में ये लिख के आऊँगे, मीनिंग, ये शेड्यूल और ये एजम्पशन। लेकिन पेपर में अगर आता है explain the relationship between MU and TU, तो रिलेशनशिप में क्या लिखूँगे वो समझना। तीन बातें जो मैं आपको बता रहा हूँ, आप बस ये बताना सही कह रहा हूँ या गलत। क्या मैं ये बोल सकता हूँ जब तक एम यू पॉजिटिव है, यहाँ से लेके यहाँ तक, जब तक एम यू क्या है तब तक टी यू क्या होता हुआ दिख रहा होगा आपको? इंक्रीज। जैसे टेन है तो ये कितना है? टेन। ये एट है तो कितना हो गया? एटीन। सिक्स था तो कितना हो गया? ट्वेंटी फोर। टू था तो कितना हो गया? ट्वेंटी सिक्स। तो एक लाइन क्या बन सकती है? When M U is positive T U will increase. Second point, जब एम यू ज़ीरो है, जब एम यू क्या है तो टी यू अपने किस पे है? ऑप्टिमम। ऑप्टिमम मतलब मैक्सिमम पॉइंट पे। पूरे शेड्यूल में ये मैक्सिमम कितना ही है? ट्वेंटी सिक्स। तो second point, when M U is zero T U comes to its optimum point. और तीसरा पॉइंट, जब एम यू क्या बन गया? नेगेटिव, तो टी यू क्या होना शुरू हो जाएगा? डिक्रीज। तो तीन बातें आप एक साथ लिख दोगे जो मैंने समझाई, तो ये क्या बन जाएगी? रिलेशनशिप। एक मिनट, रिलेशनशिप को लिखने के साथ साथ यहाँ एम यू और टी यू का कर्व भी बनाना सीख लो मेरे से। यहाँ लिखेंगे यूटिलिटी, यहाँ लिखेंगे यूनिट्स। आप ये देखो, जैसे जैसे आप ज़्यादा यूनिट्स कंज्यूम कर रहे हो वैसे वैसे एम यू क्या हो रहा है? डिक्रीज। तो एम यू कुछ इसी तरीके से बनेगा कि जैसे जैसे कंजम्पशन बढ़ेगा वैसे वैसे यूटिलिटी क्या होती रहेगी? कम। तो एम यू कैसा बनेगा? नेगेटिव स्लोपिंग डाउनवर्ड। और ये नेगेटिव स्लोपिंग डाउनवर्ड में क्या भी होगा? ज़ीरो। और ज़ीरो के साथ क्या भी बनेगा? नेगेटिव भी बनेगा। और इसी एम यू से टी यू भी बन जाएगा। कैसे? जब तक बेटा एम यू पॉजिटिव है, जब तक एम यू क्या है? पॉजिटिव, तब तक टी यू को क्या करके दिखाना है? इंक्रीज। जब ये ज़ीरो है तब उसे किस पे दिखाना है? ऑप्टिमम पे। और जब ये नेगेटिव है तब उसे क्या होता हुआ दिखाना है? डिक्रीज। तो यहाँ पे तीनों बातें लिखी। क्या तीनों बातें लिखी? ये तो तीनों बातें लिखी हुई है, कर्व में एक साथ दिखानी है आपको क्या। ये एम यू का कर्व, ये टी यू का। जब तक एम यू पॉजिटिव है टी यू क्या होता हुआ दिखेगा? इंक्रीज। जब ये ज़ीरो है तब वो किस पे दिखेगा? अपने ऑप्टिमम। और जब ये नेगेटिव है तब वो क्या हो रहा होगा? डिक्रीज हो रहा होगा। ये एम यू और टी यू का कर्व है। ये यहाँ पे अलग अलग बना रखा है, ये एक साथ बना रखा है। आपको पेपर में रिलेशनशिप में कैसे बना के आना है, एक साथ ही बना के आना है। पेपर में दो क्वेश्चन आ सकते हैं, कौन कौन से? रिलेशनशिप वाला आया तो जो पूरा आज कंसेप्ट डिस्कस करा वो लिख के आऊँगे जो मैंने आज बताया। और अगर लॉ ऑफ डीएमयू वाला आया तो जो मैंने कल कंसेप्ट समझाया था वो लिख के आऊँगे। तो रिलेशनशिप अलग है और लॉ ऑफ डीएमयू अलग है, लेकिन लिंक एक से ही है। जिसे लॉ ऑफ डीएमयू समझ में आ गया वो रिलेशनशिप अपने आप कर सकता है। तो शायद यहाँ तक कल लिखवा दिया था, तो जल्दी से पहले कौन सा टॉपिक लिख लो, रिलेशनशिप। बेटा अभी मैंने आपको लॉ ऑफ डीएमयू रिवाइज कराया, उससे रिलेटेड एक कंसेप्ट बनता है relationship between MU and TU, वो कराया। अब अगला जो कंसेप्ट है, आप समझ लो ये चैप्टर हमारा हाफ कंप्लीट हो जाएगा यूटिलिटी अप्रोच से। चैप्टर दो पार्ट्स में डिवाइड होता है, एक यूटिलिटी अप्रोच और एक आईसी। यूटिलिटी अप्रोच से अभी ये चैप्टर रिवाइज हो जाएगा अगले दो क्वेश्चन करने के बाद। क्या है अगला क्वेश्चन? काफ़ी रेलेवेंट है, इवन सारे क्वेश्चन आते हैं ये तो पेपर में।
रिलेशनशिप वाला भी आ सकता है, लॉ ऑफ डीएमयू वाला भी आ सकता है, और आखिरी के दो क्वेश्चन यूटिलिटी अप्रोच से वो भी आ सकते हैं। क्या है कंसेप्ट, पहले समझेंगे फिर लिखेंगे। कंसेप्ट क्या है? कह रहे हैं मुझे कंज्यूमर इक्विलिब्रियम की क्या समझाओ, कंडीशन। किस केस में? In case of one commodity. पहले क्वेश्चन समझे तब आंसर समझाएँगे। उसने ये नहीं कहा कंज्यूमर इक्विलिब्रियम का मीनिंग बताओ, उसने कहा कंज्यूमर इक्विलिब्रियम की कंडीशन बताओ। लेकिन मेन बात आती है पहले मीनिंग समझ ले तभी कंडीशन बताएँगे। तो वो समझते हैं पहले मीनिंग। बेटा इक्विलिब्रियम का मीनिंग होता है बेस्ट पॉइंट। कंज्यूमर इक्विलिब्रियम का मतलब हो जाएगा कंज्यूमर के लिए बेस्ट पॉइंट। कंज्यूमर के लिए बेस्ट पॉइंट क्या होगा? कंज्यूमर के लिए बेस्ट पॉइंट वो होगा कि क्या चाहिए, मैंने कल भी बताया था इस चैप्टर को स्टार्ट कराते हुए। कंज्यूमर को लाइफ में बस एक चीज़ चाहिए, वो चाहिए सेटिस्फेक्शन। कंज्यूमर के लिए बेस्ट पॉइंट वो होगा जहाँ पे उसे क्या मिलेगी, मैक्सिमम सेटिस्फेक्शन। तो कंज्यूमर इक्विलिब्रियम का मीनिंग क्या हो गया? कंज्यूमर इक्विलिब्रियम उस पॉइंट को कहूँगा जहाँ पे कंज्यूमर को क्या मिल रही है, maximum satisfaction out of his given income. अपनी इनकम में से जिस पॉइंट पे आपको सबसे ज्यादा मजा आए वो पॉइंट आपका क्या बन जाएगा, कंज्यूमर इक्विलिब्रियम बन जाएगा। तो एक लाइन पहले मीनिंग की समझना मेरे साथ। Consumer equilibrium means where consumer gets maximum satisfaction out of his given income. ये तो हुआ मीनिंग, लेकिन प्रैक्टिकल लाइफ में आपको ये कैसे डिसाइड करते हो कि अगर मैं कोई गुड्स खा रहा हूँ तो मुझे सबसे ज़्यादा सेटिस्फेक्शन कहाँ मिलेगा? मैं गुड्स कंज्यूम कर रहा हूँ, आज मैं वो कंडीशन बताने वाला हूँ कि एक गुड्स को कितना कंज्यूम करना चाहिए, ना उससे ज़्यादा ना उससे कम। वो एक पर्टिकुलर पॉइंट है जहाँ पे आपको सबसे ज़्यादा मजा मिलेगा लाइफ में, एक पर्टिकुलर गुड्स जब आप खा रहे होंगे। भैया क्या है वो पॉइंट? तो उसके लिए कंडीशन बनाई गई। क्या कंडीशन बनाई गई? जहाँ पे एम यू एक्स किसके इक्वल हो जाएगा, पी एक्स के। एक्स क्या है? Commodity. समझ लो एक्स एक चॉकलेट है। कह रहे हैं जब एक गुड्स से एक चॉकलेट है, जितने चॉकलेट के प्राइस है और जितनी उसकी मार्जिनल यूटिलिटी होगी, जहाँ पे वो सेम हो जाएँगे, आपको बस उतनी ही चॉकलेट कंज्यूम करनी चाहिए। भैया समझ नहीं आया, समझाते हैं एक एग्जाम्पल के साथ। ये यूनिट ऑफ एक्स की जगह समझना यूनिट ऑफ चॉकलेट। आप एक चॉकलेट खा रहे हो, दो खा रहे हो, तीन, चार, पाँच, छः, और चॉकलेट की प्राइस कितनी है फॉर एग्जाम्पल छः रुपये। एक खरीदोगे तब भी वो एक चॉकलेट छः की मिलेगी, दो खरीदोगे तो पर यूनिट प्राइस, पी क्या है, पर यूनिट प्राइस। आपने एक चॉकलेट कंज्यूम करी, आपको कितने का सेटिस्फेक्शन मिला, टेन यूटिल्स का। सेकंड से कितने का सेटिस्फेक्शन मिला, एट। थर्ड से कितने का मिला, सिक्स, फिर टू, जीरो, फिर माइनस टू।
ये कंडीशन कहाँ पे रोकने को कह रही है आपको कंजम्पशन? ये कह रही है तीन यूनिट पे आप अपनी कंजम्पशन रोक देना, क्योंकि यहाँ पे एम यू किसके इक्वल हो जाएगा? प्राइस। इससे ना ज़्यादा कंज्यूम करना ना कम। क्यों? अगर इससे बाद एक और चॉकलेट आपने खरीदी तो पैसे तो कितने लग जाएँगे? छह रुपये। मजा कितने का ही आएगा? दो दो यूटिल्स का ही। तो इससे ज़्यादा कंज्यूम ना करना। और अगर इससे कम करी तो छह रुपये दिए थे और मजा कितने का आ रहा था? आठ यूटिल्स का। तो हम कहेंगे कि आपको कितनी खानी चाहिए? आपको तीन चॉकलेट खानी चाहिए। अब देखो रटना तो आसान है, पेपर में तो सीधा लिख के आना है एम यू एक्स किसके इक्वल होना चाहिए? पी एक्स के। लेकिन इसका मीनिंग क्या है? इसका मीनिंग ये है एज ए कंज्यूमर अगर आप ये गुड्स कंज्यूम करते हो तो कितने कंज्यूम करना? तीन। और आपको कैसे सेटिस्फेक्शन मिलेगी? मैक्सिमम। इससे ज़्यादा पे सेटिस्फेक्शन कम हो जाती और इस, अगर इससे कम खाते तो जितनी सेटिस्फेक्शन मिलनी चाहिए थी आप उतनी सेटिस्फेक्शन ले ना पाते। तो देखो पहले पेपर में मीनिंग लिखोगे, फिर कंडीशन, फिर ये क्या बना दोगे? शेड्यूल। देखो एक चॉकलेट लो, दो लो, तीन लो, चार, पाँच, छः, पर यूनिट प्राइस तो कितने ही है? छः ही है। तो प्राइस का कर्व कैसा बन जाएगा? Parallel to X axis. M U का कर्व भी ऊपर बना के आया हूँ, कैसे बनता है? नेगेटिव स्लोपिंग डाउनवर्ड। जहाँ पे प्राइस और एम यू इंटरसेक्ट करेंगे वो कौन सा पॉइंट आएगा? इक्विलिब्रियम, मतलब बेस्ट पॉइंट, जो कि कह रहा है कितनी चॉकलेट खानी चाहिए? तीन। पेपर में अगर तीन चार नंबर के लिए क्वेश्चन आएगा तो मिल जाएँगे तीन चार नंबर। मीनिंग होगी, कंडीशन हो गया, शेड्यूल हो गया, कर्व भी हो गया। लेकिन एक लास्ट पॉइंट और समझ लो, अगर ये इक्वल नहीं है, पहली बात तो समझो, अगर इक्विलिब्रियम पे अच्छी बात, अगर नहीं है तो मैं आपको ये बताऊँगा घुमा फिरा के आएँगे किस पे? इक्विलिब्रियम पे। लेकिन कैसे? अगर इक्वल नहीं है तो दो कंडीशन बनेगी, या तो एम यू एक्स पी एक्स से क्या होगा या कम। अगर M U X P X से ज़्यादा, मैं आपसे पूछ रहा हूँ, किसी चीज़ के प्राइस कम देने पड़ रहे हैं और सेटिस्फेक्शन ज़्यादा मिल रहा है, तो आप क्या करोगे ऐसी चीज़ के साथ? कम पैसे देके ज़्यादा मज़ा आ रहा है तो क्या उसकी कंजम्पशन बढ़ाओगे या कम करोगे? बेटा किसी चीज़ को कम पैसे देके अगर सेटिस्फेक्शन ज़्यादा है तो कंजम्पशन बढ़ा देंगे। कल ही लॉ ऑफ डीएमयू पढ़ा था, किसी चीज़ की कंजम्पशन बढ़ाओगे तो उसकी मार्जिनल यूटिलिटी क्या होनी शुरू हो जाएगी? एम यू एक्स क्या होना शुरू हो जाएगा? कम। और ये कम कब तक होता रहेगा? जब तक कि दोनों इक्वल ना हो जाए। और अपोजिट, अगर M U X P X से कम है, पैसे ज़्यादा देने पड़ रहे हैं, मज़ा उतना आ नहीं रहा, तो ऐसी चीज़ आप खाओगे नहीं। और बेटा ये लो है, कि जो चीज़ आपके पास नहीं होती उसकी वैल्यू तभी पता चलती है। अब हमने इसकी कंजम्पशन डिक्रीज करी तो एम यू एक्स क्या हो जाएगा? राइज। और ये कब तक राइज होता रहेगा? जब तक कि दोनों इक्वल ना हो जाए। तो जल्दी से आप पहले क्वेश्चन नोट डाउन करो, ये इसका आंसर, ये कंडीशन, शेड्यूल कर्व और ये और। इसके बाद एक और कंसेप्ट करेंगे आज आखिरी, जिससे हमारा पूरा का पूरा यूटिलिटी अप्रोच से चैप्टर क्या हो जाएगा? कंप्लीट। इसे नोट डाउन कर लो बेटा। आज का आखिरी कंसेप्ट और यूटिलिटी अप्रोच से चैप्टर खत्म। हमने अभी देखा consumer equilibrium in case of one commodity. अब देखना कंज्यूमर इक्विलिब्रियम ही है, लेकिन कितने केस में? टू Commodity. बेटा मीनिंग तो सेम रहेगा, कंज्यूमर इक्विलिब्रियम का मीनिंग तो वही है, जहां पे आपको क्या मिलेगा? Maximum satisfaction. It means where consumer gets maximum satisfaction. लेकिन वन Commodity का मतलब था आप कितने गुड्स कंज्यूम कर रहे थे? वन। टू Commodity का मतलब हो जाएगा आप कितने गुड्स कंज्यूम कर रहे हो? दो। तो जब सिंगल गुड्स कंज्यूम किया तो कंडीशन बना दी कि कितने गुड्स खाने चाहिए जब M U X P X के इक्वल हो जाए। अब भाई दो गुड्स एक साथ ही खा रहे हो तो भाई आप कैसे डिसाइड करें कि कितने गुड्स कंज्यूम करें? तो उसके लिए क्या कंडीशन बनाई? कह रहे हैं फॉर एग्जाम्पल खाली एक्स कंज्यूम करते तो कंडीशन ये होती M U X is equal to P X. ऐसी वाई कंज्यूम करते तो कंडीशन ये होती M U Y is equal to P Y. दोनों एक साथ कंज्यूम कर रहे हो, इसे वन को इसे टू को, वन को किससे डिवाइड कर दो? टू से। तो कंडीशन क्या बन जाएगी? M U X divided by M U Y is equal to P X by P Y. थोड़ा सा रेसिप्रोकल का यूज करो मैं इसमें, M U X divided by P X is equal to M U Y divided by P Y. ये बन गई condition in case of two commodity. ये याद रखना किसी के लिए भी आसान है कि भाई जब यूटिलिटी और प्राइस का रेशियो, किसका? यूटिलिटी और प्राइस का रेशियो दोनों गुड्स के लिए इक्वल हो जाए, वो आपके लिए बेस्ट पॉइंट है। लेकिन अगर आप इक्विलिब्रियम पे हो तो अच्छी बात है, लेकिन एग्जामिनर को इससे ज्यादा कंसेप्ट पता क्या पसंद है जब आप इक्विलिब्रियम पे नहीं हो। जैसे हर एक के दिल की जान होती है, ऐसे एग्जामिनर के दिल की जान है ये क्वेश्चन। मैंने इसीलिए लिखा very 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 important. ऐसा हो ही नहीं सकता आपके इंटरनल्स में ना आए ये, कभी ना कभी किसी ना किसी पेपर में एग्जामिनर जरूर देगा ये, चाहे डायरेक्ट दे या घुमा फिरा के दे। अगर ये इक्विलिब्रियम पे नहीं है तो दो केसेस बनेंगे, बड़े ध्यान से समझना है इसे, और बस समझो और काम खत्म। आज का यूटिलिटी अप्रोच से चैप्टर खत्म। अगर ये इक्वल नहीं है तो दो केसेस बनेंगे, या तो ये ज्यादा होगा या ये कम होगा। अगर वो ज्यादा है तो कंज्यूमर कैसे रिएक्ट करेगा वो समझना है। If M U X divided by P X is greater than M U Y divided by P Y, तो how a consumer will react, समझो। ये इक्वेशन क्या बता रही है पहले ये समझो, तब रिएक्शन बताएंगे। आप इस समय एक्स पे भी एक रुपया लगा रहे हो और वाई पे भी एक रुपया, और एम यू एक्स क्या है? ज्यादा। बेटा एम यू का मतलब होता है मार्जिनल यूटिलिटी, मतलब सेटिस्फेक्शन। इस समय अगर दोनों पे एक एक रुपया लगाए तो ज्यादा मजा किससे आ रहा है?
इस समय per rupee satisfaction of X is more than per rupee satisfaction of Y. भाई आप कोई दो चीज खा रहे हो, एक चीज से ज्यादा मजा आ रहा है, दूसरी से कम, तो आप खुद बताओ जिस चीज से ज्यादा मजा आ रहा है क्या आप उसकी कंजम्पशन बढ़ाओगे या नहीं बढ़ाओगे? तो हम क्या करेंगे, पहले तो बताया per rupee satisfaction of X is more than per rupee satisfaction of Y, तो इसका इफेक्ट क्या आएगा, हम एक्स की कंजम्पशन क्या कर देंगे, increase, at the same time Y की क्या करनी पड़ेगी, भैया उसकी कम क्यों कर रहे हो, क्योंकि भाई तुम्हारी औकात कम है ना, पैसे हर एक के क्या है, लिमिटेड है, ये नहीं है कि दोनों चीजें ही हम खाते रहेंगे, एक की कंजम्पशन बढ़ाओगे तो दूसरे की क्या करनी पड़ेगी, कम। अब भैया एक्स की कंजम्पशन बढ़ा तो दी, अब लगेगा लॉ ऑफ डीएमयू, जिस गुड्स को कॉन्टिन्यूसली कंज्यूम करते रहोगे तो एमयूएक्स क्या होना शुरू हो जाएगा, एमयूएक्स क्या होना शुरू हो जाएगा, डिक्रीज, और एमयूवाई, वाई की कंजम्पशन कम करी थी तो एमयूवाई क्या होना शुरू हो जाएगा, इंक्रीज। अभी तक ये ज्यादा था, ये क्या होना शुरू हो गया, कम। ये कब तक कम होता रहेगा, जब तक कि दोनों इक्वल ना हो जाए। क्या बात समझ में आई है नहीं? चार पॉइंट। पहले इक्वेशन क्या बता रही है, दोनों पे एक एक रुपया लगाओ, एक्स से ज्यादा मजा आ रहा है, एक्स की कंजम्पशन बढ़ा दो, वाई की कम, एक्स की कंजम्पशन बढ़ाओगे तो उससे सेटिस्फेक्शन कम, और वो कब तक कम होता रहेगा, जब तक दोनों इक्वल ना हो जाए। ये लिखा फ्लो चार्ट के फॉर्म में, और ये नीचे क्या लिख दिया, पूरा का पूरा थ्योरी के फॉर्म में। It shows per rupee satisfaction of X is more than per rupee satisfaction of Y. इसका मतलब कंज्यूमर एक्स की कंजम्पशन बढ़ाएगा, वाई की कम करेगा, जिससे एम यू एक्स कम होना शुरू हो जाएगा, एम यू वाई बढ़ना शुरू हो जाएगा। और एक अच्छी लाइन टेपने के लिए, this process of reallocation in favour of X, कह रहे वाई से पैसा निकल के जो एक्स के फेवर में पैसा लग रहा था, ये कब तक चलता रहेगा, जब तक कि दोनों इक्वल ना हो जाए। और बेटा अगर आपको ये समझ में आ गया तो ये बिल्कुल इसका अपोजिट है। यहाँ पे ज्यादा मजा किससे मिल रहा होगा, वाई से, तो वाई की कंजम्पशन बढ़ाएँगे, वाई की कंजम्पशन बढ़ाएँगे तो एम यू वाई कम हो जाएगा। कब तक, जब तक कि दोनों इक्वल ना हो जाए। आप ऐसा करो बेटा, यहाँ से लेके यहाँ तक इसे नोट डाउन कर लो, इसे आप घर से लिखाना थ्योरी में, ये पूरा ऊपर थ्योरी में यहाँ तक फ्लो चार्ट के फॉर्म तक लिख लो, पूरा यूटिलिटी अप्रोच से चैप्टर खत्म। कोई मन में डाउट हो तो मन में ना रखना, मेरे से पूछ लो। आधा चैप्टर।